जोहार साथियों, तो आइए आज के क्लास में जब हम लोग मुख्य रूप से देखा जाए रांची जिला का तमाड़ क्षेत्र में एक विद्रोह हुआ था, तमाड़ विद्रोह। तो उसके बारे में जो है हम लोग आज विस्तार से जानकारी प्राप्त करते हैं, क्योंकि रांची जिला चौकीदार का परीक्षा के लिए भी ये महत्वपूर्ण है और दूसरी झारखंड का यानी Jssc का कोई भी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। तो चलिए आप लोग वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि आज इसका विस्तार से हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पर जानेंगे कि तमाड़ में विद्रोह या हमारे झारखंड में जितने भी विद्रोह हुए हैं उसका प्रमुख कारण क्या हो सकती है। तो देखिए, हम एक चीज आपको बताते हैं कि हमारे झारखंड में जितने भी अभी तक जो विद्रोह हुआ है ना, उसका जो सबसे महत्वपूर्ण जो कारण होती है वो जल जंगल जमीन को लेकर। और अभी तक जो विद्रोह चल रही है या जो भी मुद्दा चल रही है वो जल जम, जल जंगल जमीन को लेकर ही चल रही है। इसके पीछे भाई क्या कारण वजह क्या वजह बन सकता है? तो देखिए, झारखंड के जो भी निवासी यहाँ पे जो रहते हैं, यानी झारखंड में जो भी निवास करते हैं या यहाँ पर जो भी जनजाति यहाँ पर पाई जाती है, उन सब जो है उन सब में एक यहाँ पर गुण पाया जाता है कि वे लोग जो है ना अपनी जल जंगल जमीन को बचाने में ही लगे रहते हैं। देखिए, अभी अगर हम कंपेयर करते हैं किसी अन्य राज्यों से, तो आप सबसे जो पहला राज्य कंपेयर में हम हम लोग का आता है वो है आपका बिहार राज्य। तो एक चीज आप लोग समझते चलिएगा कि देखिए, बिहार राज्य वाले जो जो भी अगर छात्र कोई देख रहे हैं तो आप लोग बुरा मत मानना, हम आपको सिर्फ और सिर्फ समझाने के लिए आपको बता रहे हैं। बिहार का कोई भी छात्र हो या वहाँ के लोगों को यदि भारत के कोई भी क्षेत्र में नौकरी करने का मौका मिले या कहीं भी जाके वे लोगों को काम करने और बसने का मौका मिल जाए ना, तो वहां पर वे लोग सबसे पहले जाके बस जाएंगे। एक बार एक बात इस तरह से भी आया था बात कि अगर कश्मीर में अगर कभी भी वहां पर बसने का मौका मिले कश्मीर जैसे राज्यों में, तो सबसे पहले भारत के किस राज्य के नागरिक जो है या लोग वहां पर जाके बसेंगे? तो <laughs> किसी ने कमेंट भी ये किया था कि सर अब बिहारी ही वहां पर जाके बस सकते हैं, क्योंकि देखिए उस सब क्षेत्र में हर जगह जो कंफर्टेबल जो है ना वो बिहारी लोग जो है वहां जाके वो लोग बस जाएंगे। अब पता नहीं बिहार में कुछ है भी कि नहीं, हम तो उतना बिहार नहीं घूमे हैं और उसके बारे में उतनी जानकारी हमको नहीं है, ठीक है। अब बिहार के लोगों की क्या मन में चलती है, अब बिहारी ज्यादातर आपको पलायन किया हुआ आपको मिलेगा, यानी हर घर में हमको लगता है ना कि बिहारी कहीं ना कहीं दूसरे स्टेट में आपको देखने को मिलेगा। यही चीज आप झारखंड में यदि आप देखोगे ना, तो झारखंड के ज्यादातर लोग बहुत मजबूरी कंडीशन आती है तब जाके यहाँ के लोग बाहर जाते हैं, अन्यथा यहाँ के लोगों को यदि कम भी पैसा में यहाँ पर अगर नौकरी दे दिया जाए ना, तो झारखंड के लोग को गारंटी दे रहे हैं कि झारखंड से कहीं बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि झारखंड में यहाँ के जो निवासी हैं इन लोग जो है अपना ही क्षेत्र में रहना चाहता है।
दूसरी चीज अपने जल जंगल जमीन को बचा के रखना चाहता है। ये यहाँ का सबसे बड़ा मुद्दा है। और यही वजह है आप लोग देखते होंगे कुछ क्षेत्रों में जो है कंपनी, फैक्ट्री इन सब बैठने नहीं दिया जाता है, ताकि हमारा प्रकृति जो है ये शुद्ध रहे और स्वच्छ रहे। अभी यही वजह है जो है हमारा रांची जो क्षेत्र देख रहे हो यहाँ पर उतना पोल्यूशन नहीं है जितना जमशेदपुर में है। जमशेदपुर डेवलप है लेकिन वहां पर फैक्ट्री है, कंपनी है, तो इन सब के कारण जानते हैं वहां पर जो है एयर पोल्यूशन है वहां पर। तो इस तरह से जो है यहाँ के लोगों का जो रणनीति रही है, तो यही वजह है जो है यहाँ पर अभी तक जो है इसका मुद्दा बनते जा रहा है। और अभी हाल में एक चुनाव में भी जो मुद्दा रखा है जयराम महतो जी का, आप लोगों ने नाम सुने होंगे गिरिडीह के, तो उसने भी अपना मुद्दा में रखा है कि हम 1932 का खतियान। तो भाई 1932 का खतियान में क्या चीज है उसको भी हम लोग जानेंगे आगे चल के, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले समझिए कि यहाँ पर जो मुद्दा जो रखा जा रहा है वो जल जंगल और जमीन को बचाने का ही झारखंड में मुद्दा है, क्योंकि झारखंडी जो है यहाँ पर विदेश यानी बाहर नहीं जाना चाहते झारखंड से। और अभी आपको कंपेयर करके बताएं कि बाकी सब राज्यों का देख लीजिए, उन लोग जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं उन लोगों को। पता नहीं उन लोग को अपना कभी भी आ, उन लोग नहीं देखे हैं कि आ, कभी बिहारी लोगों को कि अपना बिहार बचाने नहीं, हम लोग भी अपना जल जंगल जमीन बचाएंगे, बिहार बचाएंगे, ऐसा कभी उन लोग का मुद्दा नहीं आया है। क्या ऐसा उन लोग में ऐसा विद्रोह वहां पर कभी हुआ भी नहीं होगा, हमको लग रहा है। हम उसके विद्रोह नहीं पढ़े हैं, लेकिन फिर भी हमको जहां तक अनुमान है कि उस तरह का वहां पर विद्रोह नहीं हुआ, क्योंकि अपनी जल जंगल जमीन के लिए वो लोग कभी भी नहीं। लेकिन झारखंडी चाहता है कि हम जहां पर हम पैदा लिए हैं ये हमारा अपना क्षेत्र है, यहाँ पर दूसरा कोई हम मेरा अधिकार नहीं कर सकता। आप ही बताएंगे, आप ही को हम एक सवाल पूछते हैं कि मान लेते हैं कोई कोई पक्षी अपना घोंसला बना लिया है और वहां पर वो लोग रह रहे हैं। अब दूसरा दिन जाके कोई यहाँ पर आदमी जाके वहां पर उसका घोंसला को या कोई दूसरी पक्षी उसका घोंसला को तोड़ देगा तो क्या लगेगा बताओ? उन लोगों को भी अच्छा नहीं लगेगा, वो ऊपर से दूसरे आप ही के ऊपर हमला करना स्टार्ट करेगा। यही चीज झारखंड में जो है इस तरह का रणनीति चल रही है। अभी देखिए अभी भी इस तरह का चल रही है और अभी यहाँ के मानव भी इस तरह का कर रहे हैं, यहाँ के जो लोग निवास कर रहे हैं, यहाँ की जो जनजाति है, ये लोग भी इस तरह का कर रहे हैं जैसे अंग्रेजों ने करता था ना यहाँ के लोगों के ऊपर, तो इस तरह का यहाँ के लोग भी अभी करते हैं। और किसके लिए? तो वो यहाँ का जो एलिफेंट यानी हाथी है, तो उन लोगों के विरुद्ध। देखिए हाथी जहां पर रहते थे हमारे जंगल में, तो बताइए उसके जंगल को आप काटिएगा तो वो आपके विरुद्ध हमला करेगा कि नहीं करेगा? तो वो भी आपके विरुद्ध हमला करेगा। और यही कारण है कि अभी गांव में जा रहे हैं जानवर और खेतों में जाके उसका धान ये सबको खा जा रहे हैं, तो ये कारण है इसका पीछे। और उस समय यही घटना जो है अंग्रेजों के द्वारा झारखंडी के ऊपर हुआ करती थी और जिसके वजह से जो है झारखंडी अंग्रेजों के विरुद्ध जो है विद्रोह करना स्टार्ट किया। तो इसी को कहा जाता है यहाँ पर जनजातीय विद्रोह, यानी डिफरेंट यहाँ पर अलग अलग क्षेत्र में यहाँ पर जनजातीय विद्रोह हुआ है। और तमाड़ क्षेत्र में जो विद्रोह हुआ है इसको तमाड़ विद्रोह के नाम से जाना जाता है। जैसे झारखंड में अंग्रेजों का जो एंट्री हुआ वो सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी से एंट्री हो गया। इसके बारे में बताएंगे और आगे चल के कि कैसे अंग्रेज अंग्रेज लोग जो है यहाँ पर बसे। तो सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में जो है झारखंड में पहला जो है स्टार्टिंग में जो है अंग्रेज जो है एंट्री किया कहाँ पर, तो झारखंड में सत्रह सौ सड़सठ में। और पहला जो है ढालभूम जो क्षेत्र देख रहे हो ना, आइए आपको दिखाते हैं फोटो यहाँ पर, ये तो आपको बाद में समझाएंगे। देखिए ये जो झारखंड यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, ये देखिए ये ये क्षेत्र को कहा जाता है ढालभूम। सिंहभूम का जो क्षेत्र देख रहे हो ना, इधर साइड क्षेत्र ढालभूम, और इधर से ही अंग्रेज जो है झारखंड में एंट्री किया है। कहने का मतलब भारत अगर हम देखेंगे तो कलकत्ता साइड वे लोग निवास करते थे, ठीक है, उन लोगों का कंपनी बसा के रखे थे। तो झारखंड से अभी हम लेके चलते हैं, पूरा भारत से नहीं चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में सबसे पहला जो है अंग्रेजों द्वारा यहाँ पर एंट्री हुआ। तब उस समय देखिए यहाँ पर जगन्नाथ ढाल थे जिसने ढाल विद्रोह किया, जगन्नाथ ढाल, और इसने जो है यहाँ पर ढाल विद्रोह किया। लेकिन अंग्रेज जो है इतना मजबूत उस समय अपने व्यापार और अपनी सेना को लेकर बन गई थी, क्योंकि भारत में जब उसने अधिकार कर ही लिया था प्लासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध जीतने के बाद, तो फिर ये झारखंड कौन सा यहाँ पर बड़ी बात है, ठीक है। तो इसीलिए जो है यहाँ पर उस समय एंट्री किया यहाँ पर, और पहला जो विद्रोह हुआ ढाल विद्रोह, याद रखिएगा झारखंड में जो पहला विद्रोह हुआ था ढाल विद्रोह, और इसका जो नेतृत्व किया था जगन्नाथ ढाल ने। अब देखिए यहाँ से जब एंट्री होता है तो झारखंड में यहाँ के आदिवासी लोग यहाँ पर निवास करते थे, और यहाँ का जो सबसे महत्वपूर्ण चीज थी तो यहाँ की जल जंगल जमीन, यानी यहाँ पर जितने भी यहाँ पर नदियां बहती है तो वहां से जल हम लोग प्राप्त करते थे, ठीक है। उस समय ना चापानल था ना कुआं था, ये सब कोई ऐसी सुविधा यहाँ पर थी नहीं, और फिर भी कुछ सुविधा थी तो जो यहाँ के राजा लोग थे उन लोगों के पास। यहाँ पर नदी से हम लोग पानी लेते थे और उसी को पिया करते थे। दूसरा क्या, यहाँ जो भी जंगल से हम लोगों को फल फ्रूट्स मिलता था वे सब खा के जो है अपना जीवन यापन जिया करते थे यहाँ के लोग। और दूसरी वहां से लकड़ी भी लेके भोजन इसे पकाने का सीख लिया था, ठीक है। ऐसे यहाँ पर झारखंड में जो है जीवन यापन चलती थी। आइए आपको दिखाते हैं कुछ फोटो यहाँ पर। ये जो फोटो देख रहे हो ना, ये हमारे झारखंड की देखिए संस्कृति, उस समय किस संस्कृति बोल रहे हैं, उस समय की जो है हमारे किस तरह से रीति रिवाज से हम लोग रहते थे और क्या हम लोगों का भोजन का स्रोत था और किस तरह से हम लोग जो है उस समय एंजॉयमेंट भी करते थे। तो ये थी हमारी झारखंड की उस समय, ठीक है। उस समय ना बहुत ज्यादा कोई भी इस तरह का, अभी जैसे आप लोग देख रहे हो ना उत्पादों में बहुत सारा जो है खाद डाला जा रहा है, उस समय कुछ नहीं, सिर्फ प्रकृति से जो हमको मिल रहा है उसी चीज को। इसीलिए उस समय के लोग जो है ज्यादा स्वस्थ भी हुआ करते थे और लंबे समय तक अपना जीवन जो है जीते थे, यही वजह है। देखिए यहाँ पर सामान्य कुछ भी थोड़ा सा यहाँ पर ले लिया, नमक ले लिया, नमक लेता था, फिर आलू प्याज, ये देखिए मिर्च, मछली भी पकड़ के खाया करते थे। इधर से देख रहे हो छोटी बच्ची यहाँ पर ये महिलाओं के साथ जाके लकड़ी लेके आती थी। तो इस तरह का जो है जीवन व्यतीत। यहाँ देखिए लकड़ी लेके आ रही है महिला लोग। दूसरी चीज यहाँ देखिए इस तरह का जो भोजन है ये डिफरेंट टाइप का, यहाँ पर आंवला हो गया, ये बहुत सारे चीज यहाँ पर कंदमूल जो होते हैं, यही सबको खा के जो है यहाँ पर जीवन जीवन यापन जो है जिया करते थे। दूसरी चीज इस सबसे जो है अभी जानते हो इन सबसे दवा भी तैयार होती है, यही सबसे दवा तैयार होती है, ठीक। अब इन सबसे जो है आदिवासी उस समय बिरसा मुंडा जी जो थे, ठीक है, उन लोग जो है इन सब जड़ी बूटियों से दवा भी बनाना सीख गए थे। यानी कुछ कुछ जो बीमारी होती थी बहुत ज्यादा तो इधर बीमारी, लेकिन बीमारी तो फैलेगा ही ना, तो उन सबसे जो है दवा ये सब भी बनाना सीख गए थे, क्योंकि जड़ी बूटी यही सबसे दवा भी बना है ना, ऐसा थोड़े है कि सिर्फ आपका केमिकल से ही बना है ना। इन सब जड़ी बूटी जो देख रहे हो और इसी का अभी भी अध्ययन करके जो है उपयोग किया जा रहा है, ठीक। तो अब देखिए इस तरह से हमारे जो है झारखंड में जीवन यापन उस समय था, और ऐसे जब जीवन यापन थे तो हम लोग तो उतना अंग्रेजों के सामने जो है हम लोग उस तरह का जो टेक्नोलॉजी और कोई भी उस तरह का व्यवहार, अब किस तरह का सर, आइए आप आपको बताते हैं। देखिए अंग्रेज जब आए तो हम लोगों को क्या दिक्कत होगी उस समय, इसको समझिए पहले। जब अंग्रेज आपको बताएं कि यहाँ ढाल भूमि क्षेत्र से एंट्री किया भारत में, तब एक चीज आइए आपको इसको समझाने के लिए आपको हम एक उदाहरण आपको देते हैं पहले, ठीक। देखिए यदि आप कहीं भी जहां पर जानवर रहते हैं उन लोगों को आपकी भाषा उन लोगों को समझ में नहीं आता है और उन उसकी भाषा आपको समझ में नहीं आता है। वैसे जगह जब जाओगे और उन लोगों को उन लोगों से आपको बातचीत करना रहेगा या उन लोगों के बारे में जानना रहेगा या उन लोगों को कुछ आप डिवाइड करना चाहोगे, तो जैसे आप उन लोगों के के साथ आप व्यवहार कर रहे हो ना जानवरों के साथ, तो सेम अंग्रेज के सामने आप उसी तरह से हैं। अब मत बोलना सर आप हमको जानवर क्यों बोल रहे हैं, हम आपको बता रहे हैं कि अंग्रेज का इंग्लिश अभी तक ऐसा होगा कि झारखंड के बहुत लोगों को इंग्लिश समझ में नहीं आएगा, यहाँ तक कि हिंदी आपको हिंदी भी समझ में नहीं आता अच्छे से, अच्छी तरह से, उस तरह का भी अभी तक अभी भी गांव है। तो आप बताइए जो अंग्रेज आएगा वो आपका भाषा को कैसे समझेगा? तो एगो अभी हाल फिलहाल का आप लोग एगो वीडियो वायरल हुआ था, हम आधार <laughs> देखिए आपको बता रहे हैं कैसे वीडियो वायरल हुआ था। आप लोग चारों का हम आधार कार्ड बनाने आए हैं, आप लोग अपना नाम बताएं। टुक टुक टुक, हमको पूरा याद नहीं आ रहा, लेकिन इसी तरह का एक वीडियो अभी वायरल हुआ है। तो सेम चीज समझिए, उसका नाम तक आपको नहीं पता, अब बताओ यहाँ पर क्या कंडीशन रहा होगा। तो झारखंड के लोगों का उस समय जो है उतना नाम भी नहीं ना, उस क्या नाम है भाई, इसीलिए तो उस समय एतवा मुंडा, संकरा मुंडा, मगरा मुंडा, हजार गो इस तरह कुंटा मुंडा, अभी आपको नाम देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ कुछ फिर भी नाम भोलानाथ सिंह इस तरह से अच्छा भी नाम आपको देखने को मिलेगा। तो ये कंडीशन है उस समय जो है नाम का भी बहुत ज्यादा विकास नहीं हुआ था होगा, ठीक। तो ऐसे ऐसा जो था उस समय सिस्टम था। अब अंग्रेज जो है अचानक से यहाँ पर आके बोलेगा ये जमीन किसका है, पते नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सब मिलजुल के साथ में रहते थे और जो है यहाँ पर खेती भी मिलजुल के साथ में क्या करते थे, अलग-अलग तो यहाँ पर ये खेत मेरा ये खेत तुम्हारा, ऐसा तो सिस्टम नहीं ना था उस समय पहले।
तो क्योंकि सब मिलके हाँ इधर खेती हो रहा है तो चलिए सब कोई मिलके हम लोग जो है यहाँ पर खेती करते हैं और जो भी यहाँ से भोजन होता है हम लोग पूरा जो कबीला है यहाँ पर सभी सभी जो है यहाँ पर हम लोग मिलके भोजन करेंगे और कुछ इधर उधर फल फ्रूट्स भी हम लोग लेके आएँगे। तो ऐसे जीवन व्यतीत उस समय हुआ करती थी। अब यहाँ पर अचानक से आ गया अंग्रेज, अब बोलने लगा ये जमीन हाँ ये मेरा पापा जी चाहे उसका है दादाजी वो लोग रहते हैं यहाँ पर, वो लोग खेती करते हैं, हम ही लोग सब मिलके करते हैं। इसने नाम लिखा यहाँ पर कुंता मुंडा, ऐसे करके बहुत सारे कुंटा मुंडा, मगरा मुंडा, बुधवा मुंडा, ऐसे करके इन लोगों ने नाम लिख के जो है अपना सर्वे करना शुरू किया। अब उसके बाद क्या किया यहाँ पर इस सब जमीन जो यहाँ पर आप लोगों का है ना, तो इसमें क्या है देखिए यहाँ पर अब इन सब जमीन में जो भी उत्पादन होगा, जो भी यहाँ पर जो जमीन है इस पे जो भी उत्पादन आप लोग कर रहे हो उसका यदि मान लेते हैं आप सौ बोरा उत्पादन हो रहा है ना, तो उसका दस बोरा दस बोरा जो है हमको टैक्स दीजिए। टैक्स कहने का मतलब लगान के रूप में हमको मेरे घर पहुंचाना है। अरे तेरा ये तो खतरनाक हो गया। खतरनाक कैसे भाई? मेरा जमीन हम लोग यहाँ पर निवास कर रहे हैं लंबे समय से, ठीक है, और दूसरा हम लोग मेहनत कर रहे हैं खून पसीना से, और कभी बारिश नहीं भी हो रहा है तो भूखे रह रहे हैं, तो ये कंडीशन हमारे पास है। अब फिर भी अंग्रेज आके अब हम ही लोग सब चीज कर रहे हैं फिर भी लगान, तो ये तो गद्दारी वाली बात है ना, दादागिरी वाली बात हो गई ना। तो ऐसा यहाँ पर कंडीशन स्टार्ट हो गया, तो जिसके कारण से यहाँ के जो जनजाति लोग यहाँ पर जो निवास करते थे उन लोगों को थोड़ी सी दिक्कतें आना शुरू हो गई। अब कोई भी किसी को भी दिक्कत आ सकता है भाई, जब वे लोग लंबे समय से यहाँ पर जीवन यापन जी रहे हैं और वहाँ पर आके तुम अचानक से बोलने लगोगे कि यहाँ पर जो भी उत्पादन होती है यदि सौ बोरा होता है तो दस बोरा हमको दे दो, ये कौन सी बात हो गई आपका? तो ये कंडीशन जो है उस समय यहाँ पर स्टार्ट हो गया। और इस तरह से लगान वसूली करने के लिए अंग्रेजों ने क्या किया, कहीं कहीं जैसे रामगढ़ वाला क्षेत्र में या कुछ कुछ इधर क्षेत्र में जो है अपना थाना चौकी भी बनाना स्टार्ट कर दिया, ताकि हम इस इधर साइड मार्ग में आ सकें, और रोड भी बनाना इधर स्टार्ट कर दिया ताकि हम इधर जो है आ सके मार्ग में और यहाँ से हम लगान वसूल कर सकें। तो ये कंडीशन जो है अचानक से यदि आपके जमीन पे या आप पर कोई भी इस तरह से करेगा तो समझो कि ये एक हमला की तरह है। और जब कोई हमला करता है ना तो उसके विरुद्ध में यदि आपके पास क्षमता नहीं भी है ना तब भी उसके विरुद्ध में मिलकर लड़ाई करना पड़ती है। तो ऐसा था जनजातीय विद्रोह। और यहाँ झारखंड में जो भी विद्रोह हुआ है, और हम बता रहे हैं कि आपको अभी तक का जितना भी विद्रोह हुआ रहा इसमें यही सब कारण। झारखंडी लोग किसी भी, अगर आप इस तरह से नहीं उकसाओगे ना झारखंडियों को तो आपके विरुद्ध कभी भी ये लोग जो है विद्रोह नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ के लोग सामान्य तरीके से अपना जीवन यापन जी व्यतीत करने में ये लोग ज्यादा जो है अच्छा मानते हैं। और अभी के समय में थोड़ी सी टेक्नोलॉजी आ जाने के कारण जो है यहाँ के लोगों को थोड़ी सी जो है उस पर भी चस्का आ गया। जैसे बाइक दूसरों का देख रहा है, वो लोग बाइक में घूम रहा है, कार में घूम रहा है, मोबाइल दिखा रहा है, तो थोड़ी सी हाँ भाई हम भी थोड़ा सा ले लें, तो इसके कारण जो है थोड़ा सा अभी चलिए टेक्नोलॉजी में आ गया, जिसके कारण से पैसा कमाने की आवश्यकता भी है। अन्यथा यहाँ के लोगों का संपूर्ण चीज झारखंड में मौजूद है और ये लोग जो है सामान्य जीवन जो है व्यतीत यहाँ से कर सकते हैं। तो थोड़ी सी इस तरह से टेक्नोलॉजी आ जाने के कारण उसकी भी तो चाहत होती है, तो ये सब चीज आ गया, समझ में आ रहा। तो ये वजह है, ये वजह है जो है झारखंड में और उस समय जो है यहाँ पर जनजातीय जो है विद्रोह ये सब स्टार्ट होने का। आपका जंगल छीन लेगा, यानी बोलेगा कि आप लकड़ी नहीं काट सकते हो, तो दिक्कत वाली बात है ना। तो ये सब कंडीशन के कारण जो है यहाँ पर विद्रोह स्टार्ट हुई थी। तो तमाड़ विद्रोह जो देख रहे हो, अब तमाड़ विद्रोह पे हम लोग आते हैं। देखिए तमाड़ जो प्रखंड जो देख रहे हो ना, यहाँ पर तमाड़ विद्रोह हुआ था। आइए आप एग्जैक्ट लोकेशन पे आते हैं। ये जो क्षेत्र देख रहे हो ना, ये क्षेत्र पे तमाड़ विद्रोह हुआ था। तो यहाँ पर तमाड़ विद्रोह देखिए क्या वजह यहाँ पर रहा। तो देखिए ये क्षेत्र यहाँ पर आइए, यहाँ पर एक लोकेशन आपको और हम दिखाते हैं, ये वाला क्षेत्र, इसी को यहाँ पर छोटा सा यहाँ दिख रहा है और इसको यहाँ पर जूम करके दिखाएं। तो तमा ढाल विद्रोह जगन्नाथ ढाल के द्वारा इधर हुआ था और इसको कंट्रोल कर लिया गया था अंग्रेजों के द्वारा। तो अब आइए तमाड़ विद्रोह जो लोकेशन आप लोगों को दिखा रहे हैं, तमाड़ क्षेत्र, ये तमाड़ प्रखंड ही पड़ता है। तो यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या हुआ, कुछ तमाड़ के लोग थे और कुछ इधर रामगढ़ जो क्षेत्र देख रहे हो, कुछ इधर पंचेत और ढाल बीरभूम। कौन कौन सा क्षेत्र है? रामगढ़, पंचेत और बीरभूम। तो इन सब क्षेत्र के जो भी जनजातीय लोग थे वे सभी लोग जो है ना यहाँ पर आके, यहाँ पर आके क्या हुए, इकट्ठा। अब इकट्ठा होने के बाद सभी एक जगह यानी तमाड़ वाला क्षेत्र में ये लोग इकट्ठा होना स्टार्ट हो गए। अब यहाँ से अब अंग्रेज जब भी यहाँ पर लगान लेने आती है या अंग्रेज जो है इधर आती है घूमते हुए या इधर इस मार्ग से जब चलती है ना, तो इन विद्रोहियों ने क्या किया, उन लोगों के विरुद्ध लूटपाट करना शुरू किया। तो उस समय आप अंग्रेजों को कंट्रोल पे कैसे लोगे? तो एक दो अंग्रेज यदि इधर से आ रहा है उसका सिपाही, तो उन लोगों को लूटपाट कीजिए। जब इधर से जो भी कर वसूली करके ले जाता होगा तो उन सब पे लूटपाट कीजिए, या कोई एक दो सिपाही यदि इधर आ गया तो उन लोगों को मार भी दीजिए। तो ऐसा सिस्टम था। अभी भी आप लोग देखते होंगे कि झारखंड का कुछ क्षेत्रों में, जैसे इधर सिंहभूम वाला क्षेत्र में, यहाँ पर इस तरह की अभी भी जो है कुछ माओवादी जो है यहाँ पर अभी भी आपको फैला हुआ आपको मिलेगा, लेकिन अभी कंट्रोल ले लिया गया है पुलिस के द्वारा। तो देखिए उन लोग और पुलिस के बीच जिस तरह का संबंध था ना, सेम समझो कि अंग्रेज और झारखंडियों के बीच संबंध, लेकिन ऐसा है नहीं, अभी तो सब भारत की है, लेकिन उस तरह का वहां पर उन लोग में अगर समझने के लिए आपको बता रहे हैं कि ऐसा कंडीशन हो सकता है। तो इसी तरह से यहाँ पर देखते होंगे कि यहाँ की माओवादी और पुलिसों में क्या होगी, यहाँ पर लड़ाई हो गई। तो सेम यही कंडीशन था। तो उन लोगों के लिए आप क्या हुए, यहाँ पर विद्रोही हो गए ना। तो ये आपका क्षेत्र जो देख रहे हो तमाड़ वाला क्षेत्र, तो यहाँ पर एकजुट होकर जो है अंग्रेजों के विरुद्ध लूटपाट इस तरह से किया करते थे। तो ये थी उस समय की तमाड़ विद्रोह। तो आइए अब हम लोग और आगे चलते हैं कि तमाड़ विद्रोह कब हुआ था और इस पे कौन-कौन से भाग लिए थे और उसका, उससे प्रश्न पूछा जाता है। अभी तक जितना बताए ना, ये सब सिर्फ आपको समझने के लिए बताए हैं, यहाँ से प्रश्न ऐसे नहीं बनेंगे, लेकिन आपको समझने के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो आइए आप देखिए यहाँ पर, ये देखिए तमाड़ विद्रोह जो है ना एक ही टाइम में नहीं हुआ है, ये अलग-अलग समय पे ये आपका कुछ समय के लिए शांत हो जाता था, फिर जाके कुछ विद्रोही यहाँ पर भड़काऊ आपका स्टार्ट हो जाती थी चिंगारी, ठीक है। अब देखिए तमाड़ विद्रोह जो देख रहे हो ये सत्रह सौ बिरासी से 1821 तक यहाँ पर विद्रोह चला और बीच बीच में ये क्लोज भी होता था, यानी कंट्रोल पे आ जाता था अंग्रेजों का, जो उसका लीडर होता था उसका कंट्रोल पे ले लिया तो कुछ समय के लिए दब जाता था, फिर किसी ने चिंगारी उठा देता था। तो ऐसे होता था तमाड़ विद्रोह में, ठीक। अब देखिए प्रमुख कारण क्या था भाई, तो कंपनी के बाहरी लोगों को सह देना। तो देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इसकी स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई थी और भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी जो है 1608 में, उस समय जहांगीर का शासनकाल चल रहा था, तो उस समय जो है ईस्ट इंडिया भारत पे आई थी अनुमति लेने के लिए, ठीक है। और उसके बाद देखिए अंग्रेज यहाँ पर आके एक व्यक्ति मात्र आया था और पूरा भारत पे ये लोग अधिकार कर लिए थे। तो ये होती है व्यापार। देखिए अब अभी हम लोग को इधर जाना है, तो देखिए समझिए, कंपनी के बाहरी लोगों को सह देना, यानी झारखंड जो क्षेत्र देख रहे हो या हमारे तमाड़ जो क्षेत्र देख रहे हो, इस क्षेत्र में कंपनी के जो बाहरी लोग जो हैं, ठीक है, तो उन लोगों को इधर रहने देना और यहाँ से वे लोग अपना व्यापार ये सब कर सके और यहाँ से लगान ये सब वसूली कर सके, तो ये एक कारण हो गया। दूसरा यहाँ पर देखिए नागवंशी शासक के अत्याचार। अब नागवंशी शासक तो छोटा नागपुर क्षेत्र का है, तो इसने अत्याचार क्यों कर दिया? और उस समय नागवंशी जो शासक थे Darpanath shah, याद रखिए कौन थे, तो पूछता है कि कौन थे उस समय, Darpanath shah. तो समझिए बात क्या है, तो नागवंशी शासकों के अत्याचार, तो देखिए जो यहाँ के जो भी बड़े-बड़े जो शासक होते थे ना, या जो राजा होते थे, जो महाराजा, ये तो नागवंश का तो महाराजा होगा, तो इन लोगों को जानते हो अंग्रेजों ने अपने कब्जे में ले लिया था। कब्जे में कहने का मतलब कंट्रोल पे ले लिया था। और ये नागवंशी राजा जो है ये अंग्रेजों का साथ दिया करता था। उसके बाद आप लोगों को बताएंगे कि राहे का भी जो शासक है ना वो भी अंग्रेजों का। तो अंग्रेज जो है ना मेन मेन जो लीडर सबको उन लोगों को कुछ जो है पैसा ये सबसे अपने कंट्रोल पे ले लिया था। लेकिन आप जनता को तो नहीं ना ले सकते हो, यहाँ का जो नागरिक है या यहाँ की जो जनजाति उन लोगों को नहीं ले सकते हो। तो इन लोगों को जो लीडर सबको ये लोग ले लिया था अपने कंट्रोल पे, ठीक है। तो ये कंडीशन था। तो देखिए Darpanath shah जो है ये इसने क्या किया कि तमाड़ विद्रोह में जो तमाड़ में जो भी लोग रहते थे, निवास करते थे या उधर के, तो उन लोगों पे ये इसने भी अत्याचार स्टार्ट कर दिया। अब जिसके कारण से जो है यहाँ के जो तमाड़ क्षेत्र के जो भी जनजाति थे, इन लोगों को थोड़ा सा और ज्यादा यहाँ पर चिंगारी जो है स्टार्ट हो गई। ठीक, तो अब देखिए, तो यहाँ पर दो कारण बना, एक कंपनी के बाहरी लोगों को शाह इधर दे रहे हो भाई, इधर रहने दे रहे हो, दूसरा नागवंशी शासक द्वारा भी हमारा अत्याचार हो रहा है, तो ये तो बहुत दुख की बात है ना। तो जिसके कारण से जो है यहाँ पर तमाड़ में विद्रोह स्टार्ट। कोई भी अगर आप पे आप पे अत्याचार करेगा ना, आपके पास ताकत नहीं भी रहेगी तब भी आप उसके विरुद्ध लड़ाई करोगे, और ऐसा होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, इसके पास यहाँ पर जो है तमाड़ में ऐसी बहुत बड़ा शासक नहीं था, लेकिन फिर भी यहाँ के मुंडाओं ने जो है मिलकर यहाँ पर विद्रोह किया। तो ये जो विद्रोह देख रहे हो यहाँ पर मुख्य रूप से यहाँ पर आपको बता रहे हैं, यहाँ पर चार चार बार यहाँ पर विद्रोह, ऐसे इससे भी ज्यादा बार यहाँ पर अलग अलग टाइम पे और भी किया गया है, उसको आपको बताएंगे। तो यहाँ पर मुख्य रूप से चार बार याद रखिएगा। ये देखिए चार चरण में यहाँ पर विद्रोह हुआ है। पहला चरण जो देख रहे हो यहाँ पर सत्रह सौ बिरासी तिरासी, जहां पर भोलानाथ सिंह जो है यहाँ पर नेतृत्व किया था। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर दूसरा सत्रह सौ नवासी, फिर सत्रह सौ संतानवे और फिर इधर आप देख रहे हो अठारह सौ सात। आइए इसके बारे में जो है एक एक करके हम लोग पहला चरण में किस तरह का हुआ था और कौन कौन भाग लिया था और कौन सा अंग्रेज आके उसको दबाया, तो इन सबसे प्रश्न पूछा जाता है। तो प्रमुख कारण यहाँ पर क्या हुआ, तो कंपनी के बाहरी लोगों को साह देना और नागवंशी शासक का अत्याचार, ये जो है तमाड़ विद्रोह का प्रमुख कारण। इसका मुख्य केंद्र कौन सा है पूछेगा तो तमाड़ जो क्षेत्र देख रहे हो वो मुख्य केंद्र, क्योंकि रामगढ़ हुआ, पंचेत हुआ और वीरभूम के जो भी जनजाति लोग थे, मुंडा लोग, ये लोग आके वहीं पर इकट्ठा होकर जो है अपना विद्रोह करते थे। ठीक है, तो ये वजह है। आइए अब इन सब के बारे में एक एक करके हम लोग चलते हैं। देखिए तमाड़ विद्रोह सत्रह सौ बिरासी तिरासी, तो इसका मुख्य केंद्र तो अभी आपको बता दिए तमाड़ क्षेत्र। पहला चरण जो देख रहे हो ना ये बिरासी तिरासी में, और पहला चरण में जो तमाड़ विद्रोह का नेतृत्व किया था वो कौन थे, तो वो आपका Thakur bholanath singh। तो पहल ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछता है कि तमाड़ विद्रोह सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में, यानी सत्रह सौ बिरासी जो यहाँ पर देख रहे हो, उस समय तमाड़ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था, तो Thakur bholanath singh। महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। तमाड़ विद्रोह का नेतृत्व भी यदि आपको पूछेगा ना तो Thakur bholanath singh को याद रखना है। क्या नाम बता रहे हैं, तो Thakur bholanath singh, इसको याद रखिएगा। चलिए, लेकिन इसको कौन सा अंग्रेज ने इसको दबाया, तो जेम्स क्राफ्ट। तो ये अंग्रेज थे जो तमाड़ विद्रोह का जो पहला जो चरण था उसमें Thakur bholanath singh को जो दबाने वाला जो अंग्रेज था उसका नाम क्या बता रहे हैं, तो जेम्स क्राफ्ट। तो ये दोनों याद रखिएगा। और ये कौन सा क्षेत्र में, तो ये देखिए ये क्षेत्र लोकेशन जो देख रहे हो ये आपका तमाड़ प्रखंड पड़ता है अभी, ठीक है। और ये आपका Thakur bholanath singh जो है नेतृत्व किया था सत्रह सौ बिरासी में। अब नेक्स्ट आते हैं।
ये जो देख रहे हो ये दूसरा चरण, दूसरा चरण जो देख रहे हो ना ये सत्रह सौ नवासी से, नवासी में ये चला। कब चला? तो सत्रह सौ नवासी में। तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में ये ज्यादा समय नहीं चला, वो बिरासी से तिरासी में उसको दबा लिया गया था। लेकिन दूसरा चरण में यहाँ पर देखिए, दूसरा चरण का जो नेतृत्व किया विष्णु मानकी और मौजी मानकी, ये दोनों याद रखिएगा। दूसरा में दो व्यक्ति आ गए, एक विष्णु और मौजी, जबकि पहला में कौन? तो भोलानाथ और उसको जेम्स क्राफ्ट ने उसको दबा दिया था। अब दूसरा चरण में यहाँ क्या हुआ, विष्णु मानकी और मौजी मानकी, यानी दो व्यक्ति यहाँ पर आ गए। ये दोनों जो है इसकी भूमिका निभाए दूसरे चरण की, कब? तो सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। और इन लोगों का साथ देखिए कितना लोगों ने दे रहा है, तीन हजार जो है यहाँ पर मुंडा सेना इन लोगों का साथ दे रहा है। तो इतना मुंडा सेना लेकर जो है विष्णु मानकी और मौजी मानकी ने जो है यहाँ तमाड़ विद्रोह फिर से इसकी चिंगारी जो है स्टार्ट कर दिया, यानी भड़का दिया। तो ये आपका कौन, क्या नाम बता रहे हैं? तो विष्णु और विष्णु मानकी और मौजी मानकी, इसको याद रखिएगा। अब इसको जो अंग्रेज जो दबाने वाला जो देख रहे हैं यहाँ पर captain Hogan, captain Hogan का जो है भेजा गया था, लेकिन ये सफल नहीं हुआ, जिसके कारण से लेफ्टिनेंट कूपर को भेजा गया। तब जाके जो है ये फिर से जो है यहाँ पर दूसरा चरण भी कंट्रोल पे आ गया। जब दूसरा चरण कंट्रोल पे आ रहा ना तो ये आपका चार वर्षों के लिए जो है यहाँ पर शांत हो गया। और पहला चरण में याद रखिएगा पांच वर्ष तक, क्योंकि पहला चरण आपका स्टार्ट कब हुआ है देखिए यहाँ पर बिरासी तिरासी में, तो ये पांच वर्ष तक जो है यहाँ पर शांत हो गया था। कितना वर्ष तक पूछेगा तो पांच वर्ष। और दूसरा चरण में चार वर्ष तक यहाँ पर शांत हो गया। अब देखिए तीसरा चरण फिर से यहाँ पर चिंगारी यहाँ पर तमाड़ विद्रोह की स्टार्ट होगी। ये देखिए तीसरा चरण जो देख रहे हो ना, ऐसे तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो सत्रह सौ संतानवे, ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे पहले देखिए सत्रह सौ यहाँ पर छियानबे में, देखिए सत्रह सौ चौरानबे में ही जो है तमाड़ विद्रोह की चिंगारी फिर से भड़की। तो सत्रह सौ चौरानबे में फिर से स्टार्ट हुआ तमाड़ विद्रोह। और सत्रह सौ छियानबे में, सत्रह सौ छियानबे राहे के राजा Narendra sahi, राहे का जो राजा जो देख रहे हो ये Narendra sahi, इसने अंग्रेजों का साथ दे रहा था। तो जिसके कारण क्या हुआ कि तमाड़ के जो विद्रोही लोग थे, इन लोगों ने क्या किया, इस Narendra sahi के विरुद्ध में जो है भोलानाथ जो भोलानाथ सिंह जो देख रहे हो ना, ये प्रमुख थे, इसने और इसके साथ में और भी थे, इसके विरुद्ध में जो है राहे में ही इसके विरुद्ध में जो है इन लोगों ने फिर से विद्रोह करना स्टार्ट कर दिया और इसको बंदी बनाने जैसा कर लिया था। तो ये चीज जो है पता चल गया किसको, के बी के बी बेन, के बी बेन ये अंग्रेज था, और जिसके कारण से जो है के बी बेन जो है आके इसको कंट्रोल पे ले लिया। ठीक है, तो इस तरह से जो है छियानबे में यानी सत्रह सौ छियानबे में राहे के राजा Narendra sahi को बंदी बनाया गया था। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है कि राहे के, राहे का जो राजा था जिसने अंग्रेजों का साथ दिया था तो वो कौन था, तो Narendra sahi। और इसमें जो है तमाड़ विद्रोही भोलानाथ सिंह को कौन इसने दबाया, तो ये आपका के बी बेन। अब देखिए यहाँ पर तीसरा जो चरण जो प्रमुख है इस पे सत्रह सौ संतानवे इसको याद रखिएगा, जिसमें विष्णु मानकी ने फिर से यहाँ पर तमाड़ विद्रोह किया और इसको जो दबाने वाला जो व्यक्ति था देखिए यहाँ पर वेल्स, क्या नाम बता रहे हैं, तो वेल्स। ये देखिए तमाड़ क्षेत्र, इस क्षेत्र में जो है विद्रोह हुआ करती है। तो तीसरा चरण सत्रह सौ संतानवे ईस्वी विष्णु मानकी ने फिर से तमाड़ विद्रोह किया और इसको जो दबाया कौन, तो ये वेल्स। तीसरा चरण को वेल्स, लेकिन तब भी तमाड़ विद्रोह जो है पूर्ण रूप से कंट्रोल पे नहीं आया। फिर कुछ दिन के बाद फिर यहाँ पर जो है विद्रोह होगा। आइए आपको दिखा, ये देखिए चौथा चरण, चौथा चरण जो देख रहे हो ये 1807 ईस्वी में फिर यहाँ पर दुखन मानकी के द्वारा इसको फिर से स्टार्ट किया गया। तमाड़ विद्रोह कंट्रोल होने वाला नहीं है, तो इसी यही कारण जो है अंग्रेजों को लगा था कि बाद में तमाड़ विद्रोह कंट्रोल नहीं होगा, यहाँ पर जब तक कुछ ऐसा रूल नियम ना लागू किया जाए, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर देखिए दुखन मानकी जो देख रहे हो इसने पांच हजार मुंडा सेना, वो तो तीन हजार था ना, और पांच हजार मुंडा सेना के साथ लेकर यहाँ पर फिर से जो है तमाड़ विद्रोह स्टार्ट कर दिया। तो अंग्रेज जो है देखिए बार बार वो अपना सेना, उसके पास बहुत ज्यादा संख्या, बहुत मजबूत सेना थी, थी क्योंकि भारत को जीत लिया था तो ये तो छोटी छोटी चीज है ना, तो इसीलिए जो है फिर से अंग्रेज जो आया यहाँ पर रफ सीज, लास्ट में याद रखिएगा रफ सीज, रफ सीज कर दिया। तो यहाँ पर चौथा जो देख रहे हो अठारह सौ सात, इसके बाद भी यहाँ पर चला है। आइए आपको दिखाते हैं, ये देखिए। लेकिन यहाँ पर देखिए 1810 में ये नवागढ़ जो देख रहे हो ये प्रमुख केंद्र था जहां पर बख्तर शाह ने जो है तमाड़ विद्रोह फिर से यहाँ पर किया, लेकिन ये जो है सफल नहीं रहा, जिसके कारण से ये 1812 ईस्वी में जो है ना ये आपका भाग गया यहाँ से। 1812 में ये भाग गया और ये चल गया सुरगुजा, जो उधर आपका यहाँ पर आप छत्तीसगढ़ पड़ता है शायद इधर, ठीक है। तो सुरगुजा साइड में ये याद रखिएगा ये भाग गया था। कौन आया था उस समय इसको दबाने के लिए? लेफ्टिनेंट एच ओडोनल, क्या नाम बता रहे हैं? Lieutenant H O'Donnell. नेक्स्ट देखिए इसका जो लास्ट आप 1819 से यहाँ पर 21 होगा, 20 यहाँ पर लिखा हुआ है ना, कोई बात नहीं। नेतृत्व जो किया था रुंदा, रुदन मुंडा यहाँ पर या रुगा मुंडा यहाँ पर मिलेगा, कुंटा मुंडा कहीं पर ता के जगह ता भी लगता है, इसको ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो रुद्दा या रुदन मुंडा या रुग मुंडा भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो इन लोगों ने नेतृत्व फिर किया और इसको इसको जो दबाने वाला जो अंग्रेज था ना ई रफसीज, रफसीज तो था ही, और उसके बाद जे कोलविन भी थे। तो ई रफसीज ने जो है जे कोलविन की मदद से जो है इसको भी दबा लिया था। अब लास्ट में जो है जो तमाड़ विद्रोह का जो अंतिम जो देख रहे हो ये आपका देखिए यहाँ पर जुलाई में देखा जाए रुदन मुंडा को पकड़ लिया और उसके बाद ये आपका जो देख रहे हो कुंटा मुंडा को भी यहाँ पर कुंटा मुंडा जो देख रहे हो 2021 में इसको पकड़ लिया। तो अंतिम जो तमाड़ विद्रोह का जो लीडर था वो पकड़ा गया, ये आपका कौन? कुंटा मुंडा। कभी कल पूछ सकता है कि तमाड़ विद्रोह का वो अंतिम जो लीडर था या जो नेतृत्व करता थे उस कब पकड़ा गया था? तो कब पकड़ा? मार्च 2021 में कुंटा मुंडा को पकड़ लिया और इसके बाद जो है तमाड़ विद्रोह पूर्ण रूप से देखा जाए यहाँ पर शांत हो गई थी। ठीक है, तो ये रहा तमाड़ विद्रोह का कुछ महत्वपूर्ण चीजें जहां से जो है प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग जो है इससे रिलेटेड कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम लोग करते हैं यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव किस तरह से प्रश्न आता है वो भी पता होनी चाहिए। चलिए आप लोगों को कुछ आंसर समझ में आ रहा है तो आप लोग जो है आंसर भी करते चलिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, तमाड़ विद्रोह कब हुआ? तो तमाड़ विद्रोह यहाँ पर सीधा पूछा है कि कब हुआ, लेकिन ये अलग अलग चरण में हुआ था। आपको पहले ही बताया कि यहाँ पर तमाड़ विद्रोह इस तरह से प्रश्न पूछा जाएगा, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन के अनुसार हम लोग इसको चूज कर सकते हैं सत्रह सौ बिरासी ईस्वी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में हुआ था। सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में जो तमाड़ विद्रोह हुआ था तो इसका नेतृत्व करने वाला व्यक्ति कौन था बताए थे? Thakur bholanath singh. सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह के समय नागवंशी राजा कौन थे? तो नागवंशी राजा ने भी जो है देखा जाए यहाँ पर तमाड़ जो विद्रोही थे उन लोगों पे अत्याचार कर रहा था। तो तमाड़ के जो नागवंशी राजा कौन थे? तो Darpanath shah, इसको याद रखना है। तो Darpanath shah उस समय क्या थे? नागवंशी राजा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए एक बार उधर आप लोग देख लिए तो आपको यहाँ पर कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह को दबाने में किस Angrej adhikari ने मुख्य भूमिका निभाई? तो जेम्स क्राफ्ट। तो तमाड़ विद्रोह का जो सत्रह सौ बिरासी में हुआ था तो उस समय जेम्स क्राफ्ट जो देख रहे हो इसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा है, सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो देखिए सत्रह सौ नवासी ईस्वी में जो तमाड़ विद्रोह हुआ था तो उस समय आप लोगों को बताए थे कि Vishnu manki और mouji manki, यानी द्वितीय चरण था तो वहां पर दोनों ने भाग लिया था। तो ए एंड बी यहाँ पर क्या हो जाएगा? दोनों होगा। सत्रह सौ नवासी ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह को दबाने हेतु किस Angrej adhikari को भेजा गया? तो यहाँ पर आप लोगों को बताए थे कि captain hogan को पहले भेजा गया था, लेकिन ये असफल रहा, जिसके कारण लेफ्टिनेंट kuper को भेजा गया। तो यहाँ पर जो आंसर होगा ये आपका दोनों, क्योंकि ये दोनों को इसको दबाने के लिए भेजा गया था। ठीक है, तो यहाँ बी और सी दोनों ठीक लगाना है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं। सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो देखिए यहाँ पर Vishnu manki और mouji manki दोनों थे ना, तो सत्रह सौ संतानवे में फिर से जो है विष्णु मानकी ने यहाँ पर विद्रोह किया था। तो कौन पूछेगा? तो विष्णु मानकी। चलिए नेक्स्ट आते हैं, और एक क्वेश्चन यहाँ भी है, देखिए सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह को किस अंग्रेज सेनानायक ने दमन किया? तो विष्णु मानकी को यहाँ पर नाम से आप लोग इसको टिक लगाइएगा, वह और यहाँ पर क्या है वह, तो विष्णु से वेल्स। तो देखिए वहां पर क्या होती है ना, याद रहेगा लेकिन कंफ्यूजन होती है, तो कंफ्यूजन से भी आपको बचना है। तो इधर तो आपका यहाँ पर तो दो था तो दोनों आपका हो गया, और इधर भी आपका होगन और लेफ्टिनेंट कूपर। लेकिन यहाँ पर देखिए विष्णु मानकी जो है ये आपका सत्रह सौ संतानवे, और यहाँ इसको दबाने वाला जो है ना विष्णु मानकी से वेल्स, तो वेल्स ने उसको दबाया था। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, ये देखिए आपका क्वेश्चन आ गया है। 1807 ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? 1807 ईस्वी में जो नेतृत्व किया था वो थे कौन? तो दुखन मानकी। लास्ट में 5000 सेना लेकर जो है दुखन मानकी ने फिर से जो है तमाड़ विद्रोह स्टार्ट कर दिया था। 1807 ईस्वी में हुए तमाड़ विद्रोह का दमन किसने किया? तो देखिए 1807 ईस्वी में, यानी चौथा था, तो यहाँ पर लास्ट में कौन था बताए थे? rafsij. क्या नाम बता रहे हैं? rafsij। नेक्स्ट आते हैं, देखिए अंग्रेजों ने छोटानागपुर में शांति की स्थापना हेतु जमींदारी पुलिस बल का गठन किस वर्ष किया? तो ये एक चीज देखिए, क्योंकि तमाड़ विद्रोह जो है बार बार ये कंट्रोल नहीं हो रहा था, तो जिसके कारण जो है अंग्रेजों ने क्या किया, तो छोटानागपुर में शांति स्थापना हेतु जमींदारी पुलिस बल क्या स्थापना किया? तो ये पूछता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बनता है, जमींदारी पुलिस बल की स्थापना कब किया गया था? तो इसको याद रखिएगा 1809 ईस्वी में। कब किया गया था? 1809 ईस्वी में, क्योंकि 1807 ईस्वी में जो देख रहे हो फिर से यहाँ पर जो है दुखन मानकी ने फिर से विद्रोह कर दिया था, तो इसको दबाने के लिए कौन आया था? तो rafsij. और उसके बाद जो है यहाँ पर 1809 में जो है जमींदारी पुलिस बल की स्थापना किया गया। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। 1819-20 ईस्वी में किसके नेतृत्व में मुंडाओं ने विद्रोह किया? तो देखिए यहाँ पर दो मुंडा थे, एक रुग मुंडा और दूसरा कंता मुंडा, और ये दोनों ने जो है यहाँ पर फिर से विद्रोह, तो मुंडाओं ने फिर से यहाँ पर विद्रोह कब किया था? तो अठारह अठारह सौ उन्नीस और बीस में। और लास्ट में जो है कुंता मुंडा को आपका पकड़ा था कब? तो इक्कीस में उसको पकड़ लिया गया था, जिसके कारण से जो है तमाड़ विद्रोह जो है पूरी तरह से यहाँ पर बंद हो गया। अब देखिए नेक्स्ट ये यहाँ पर रुगदेव एवं कुंता मुंडा का संबंध किस विद्रोह से है? तो देखिए रुगदेव और कुंता मुंडा, तो रुगदेव और कुंता मुंडा, यहाँ कुंता लिखा है ना, तो वही है कुंता मुंडा, तो ये किससे संबंधित है पूछेगा तो कोल विद्रोह 1820 में, यानी 1819-20 में जो विद्रोह हुआ था तो इसी से संबंधित है कौन सा? तो रुगदेव और कुंता मुंडा। तो ये जो क्वेश्चन जो देख रहे हो ये किताब में जो मिला था, देखिए वहीं से आपको ये बता रहे हैं, अपने से ये क्वेश्चन नहीं सेट किए हैं, ठीक है, ताकि आपको ही पता चले कि इस तरह का प्रश्न आते हैं।
तो ये जानकारी आपको होनी चाहिए कि कैसा उस पर किताब में, ऐसा नहीं कि सर अपने से ये सब क्वेश्चन बना के दे रहे हैं तो ये जो है ये ऐसा नहीं हो सकता है। तो इसीलिए हम यहाँ से किताब से प्रश्न लेते हैं। तो चलिए आज के लिए जो है तमाड़ विद्रोह यहाँ पर हम लोग का हो जाती है कंप्लीट। और अगर इससे जुड़ी और भी प्रश्न आप लोग से बनता है तो आप लोग जो है कमेंट करके बताइएगा, कहीं से भी आपको मिलता है तो आप लोग, बहुत से छात्रों ने कहा था कि सर एक ग्रुप बना दीजिए, तो ग्रुप आपको बना देंगे, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके भी बता सकते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी को धन्यवाद मेरे साथ जुड़ने के लिए और जोहार।